आरती और नितेश, तुम लोग पिछले कार्यक्रम में श्वसन क्रिया के बारे में कुछ जानना चाहते थे। बताओ, तुम लोग क्या जानना चाहते हो?
भैया, हमारी किताब में लिखा है कि सभी जीव श्वसन करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
ये श्वसन क्रिया क्या होती है?
अच्छा तो मैं तुम्हें आज श्वसन क्रिया के बारे में बताता हूँ। पहले ये बताओ कि हम लोग जीवित रहने के लिए सबसे महत्वपूर्ण काम क्या करते हैं?
भैया हम सभी लोग सांस लेते हैं।
हाँ। हाँ बिल्कुल ठीक कहा नितेश तुमने। हम लोग जीवित रहने के लिए सांस लेते हैं और सांस लेने की क्रिया में हम लोग क्या करते हैं? वायुमंडल से ऑक्सीजन गैस को ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर निकालते हैं। यह क्रिया हम तुम्हें एक चित्र के द्वारा और समझाते हैं। देखो, हमारे पास ये एक चित्र है। इसमें देखो, हम ऑक्सीजन गैस को, ऑक्सीजन को और क्या बोलते हैं? O2 तो O2 को हम ग्रहण करते हैं और फिर क्या निकालते हैं?
O2 कार्बन
कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 को हम बाहर निकालते हैं।
बाहर निकालते हैं।
और श्वसन क्रिया में कुछ ऊर्जा भी मुक्त होती है, क्योंकि हमारे शरीर में निरंतर बहुत सारे काम चलते रहते हैं, बहुत सारी क्रियाएँ होती रहती हैं और इन क्रियाओं को संपादित करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो यही मुक्त ऊर्जा इन क्रियाओं को संपादित करने के काम में आ जाती है।
भैया, श्वसन क्रिया तो हमें समझ में आ गई कि हम सभी लोग जीवित रहने के लिए सांस लेते हैं, वायुमंडल से ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर भेज देते हैं।
हम्म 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 हम्म।
ऐसे।
बिल्कुल ठीक नितेश ने देखो श्वसन क्रिया कैसे करते हैं ये करके दिखाया।
भैया वायुमंडल में तो बहुत सी गैसें हैं तो वायु के साथ ये सारी गैस शरीर के अंदर नहीं जाती, सिर्फ़ ऑक्सीजन ही अंदर क्यों जाती है?
हम्म। हाँ। नहीं देखो ऐसा है नितेश, बचपन में मैं भी यही सोचा करता था कि वायुमंडल में बहुत सारी गैसें हैं तो सांस लेते समय क्या हम ये गैसें ग्रहण नहीं करते, केवल ऑक्सीजन ही गैस ग्रहण करते हैं? लेकिन ऐसा नहीं होता। हमारे शरीर के अंदर ये गैसें प्रवेश तो करती हैं, लेकिन जब हम सांस छोड़ते हैं तो ये कार्बन डाइऑक्साइड के साथ ये गैसें बाहर निकाल दी जाती हैं। केवल ग्रहण कौन सी गैस की जाती है? ऑक्सीजन गैस ही ग्रहण की जाती है।
ऑक्सीजन।
तो समझे तुम लोग कि श्वसन क्रिया क्या होती है और ऑक्सीजन गैस ही हम लोग ग्रहण करते हैं और अन्य गैसें बाहर निकाल देते हैं। अच्छा, अब हम तुमसे एक प्रश्न पूछते हैं कि श्वसन क्रिया में सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा होता है?
भैया, श्वसन क्रिया में सबसे महत्वपूर्ण अंग फेफड़े होते हैं।
हम्म बिल्कुल ठीक कहा।
ऐसे।
हम्म ये देखो नितेश ने बिल्कुल सही करके दिखाया। यानी जब हम लोग सांस लेते हैं तो ठीक जिस प्रकार इस गुब्बारे में हवा भरी ना, ऐसे ही फेफड़े हमारे फूल जाते हैं, हैं? और जैसे गुब्बारे से हवा बाहर निकल गई और गुब्बारा पिचक गया, ठीक इसी प्रकार सांस छोड़ने पर क्या ये हमारे फेफड़े भी पिचक जाते हैं। और हम तुम्हें एक चित्र के द्वारा यह और ढंग से समझाते हैं।
देखो, हम लोग फेफड़ों द्वारा सांस लेते हैं तो इसमें क्या होता है कि फेफड़ों में छोटी छोटी कोठरियाँ होती हैं। हैं? क्या होती हैं?
कोठरियाँ
कोठरियाँ।
छोटी छोटी कोठरियाँ होती हैं, जिन्हें क्या कहते हैं? वायुकोष्ठ कहते हैं। क्या कहते हैं?
वायु कोश
वायुकोष्ठ।
वायुकोष्ठ कहते हैं। ये देखो, ये वायुकोष्ठ है, ये वायुकोष्ठ है, दिखाई दे रहे हैं आपको? इनमें वायु भरी होती है। ठीक, जब हम देखो नासा छिद्रों द्वारा वायु ग्रहण करते हैं तो इनकी इन्हीं कोठरियों में भर जाती है। ठीक, अच्छा, फिर क्या होता है, देखो इनमें वायु भर जाती है, फिर जब इनसे रक्त होकर गुजरता है तो ये रक्त में ऑक्सीजन गैस इनमें मिला दी जाती है। समझे?
जी।
जी।
अच्छा, अब तुम लोग एक तुम्हारे मन में एक प्रश्न और उठा होगा कि क्या जब ऑक्सीजन मिला दी जाती है तो यह क्रिया क्या होती है? इस क्रिया को हम क्या कहते हैं? रक्त को शुद्ध करना है, यानी फेफड़े हमारे रक्त को शुद्ध भी करते हैं। और इस क्रिया को और अच्छी तरह हम तुम्हें एक चित्र के माध्यम से समझाते हैं। देखो कैसे रक्त, ये तो तुम जानते ही होगे कि रक्त जो है रक्त केशिकाओं में यानी रक्त नलिकाओं में बहता है, जानते हो? अब देखो जैसे इसमें एक रक्त नलिका हमने ली और हमने तुम्हें पहले बताया कि फेफड़ों में क्या होता है, छोटे छोटे वायुकोष्ठ होते हैं। तो ये देखो एक वायुकोष्ठ है, ठीक, क्या है? एक वायुकोष्ठ। और ये हमारी रक्त केशिका है जिसे रक्त नलिका भी कह सकते हैं। ठीक, अब इसमें इधर से अशुद्ध रक्त आ रहा है। कैसा रक्त आ रहा है?
अशुद्ध रक्त।
अशुद्ध रक्त
अशुद्ध रक्त आ रहा है। अब इसमें क्या होता है कि ऑक्सीजन गैस इस नलिका में, हाँ, इस नलिका में प्रवेश कर जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकल जाती है।
गुजरती है। बाहर चली जाती है।
क्या हुआ कि ऑक्सीजन गैस इस रक्त नलिका के अंदर प्रवेश कर गई और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकल गई।
प्रवेश कर जाती बाहर निकल गई।
तो अब रक्त कैसा हो गया? शुद्ध हो गया।
शुद्ध रक्त।
तो पता चला कि फेफड़े किस प्रकार रक्त को शुद्ध करते हैं। हम्म, और बताओ क्या जानना चाहते हो?
भैया क्या पौधे भी सांस लेते हैं?
हाँ, तुमने बिल्कुल ठीक कहा कि पौधे, भाई पौधों में भी तो जीवन होता है और जिनमें जीवन होता है वो सांस लेते हैं। ठीक,
पर भैया पौधे किस तरह श्वसन करते हैं?
हाँ, ये अब हम तुम्हें समझाते हैं कि पौधे किस प्रकार श्वसन करते हैं। देखो पौधों में होता क्या है कि छोटे-छोटे रंध्र होते हैं, रंध्र यानी छिद्र होते हैं, छोटे-छोटे छिद्रों के माध्यम से ये सांस लेते हैं। ठीक, देखो जैसे ये हमारे पास हमने एक पौधे का चित्र बनाया है। दे, और चाहे जड़ हो, पौधे में मुख्यतः तीन भाग होते हैं, तुम लोग जानते ही होंगे, जड़, तना और पत्ती। ठीक, अब इनमें छोटे छोटे हर जगह रंध्र होते हैं छोटे छोटे छिद्र होते हैं। ठीक, तो क्या होता है कि ये भी ठीक उसी प्रकार जैसे हम लोग ऑक्सीजन गैस ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं, पौधे भी ठीक इसी प्रकार ऑक्सीजन गैस को ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। लेकिन होता क्या है, दिन के समय में ऑक्सीजन गैस तो ग्रहण करते हैं और जो कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं वो इनके भोजन निर्माण के काम में आ जाती है। देखो जैसे ये कार्बन डाइऑक्साइड दिन के समय में निकाल रहे हैं तो ये पुनः इसे ग्रहण कर लेते हैं, और वो किस लिए? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में भोजन का निर्माण करते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता होती है, तो दिन में ये स्वयं ही ले लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक, परंतु रात के समय में क्या होता है कि ये ऑक्सीजन गैस तो ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं, और ये कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में छोड़ दी जाती है। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि रात में हमें वृक्षों के नीचे नहीं सोना चाहिए, हम्म, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड हमारे शरीर के लिए हानिकारक है, है? दिन में तो ये ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो पौधे स्वयं ग्रहण कर लेते हैं, इसलिए दिन में तो सोना हानिकारक नहीं होगा, लेकिन रात में हमें वृक्षों के नीचे सोना हानिकारक होगा। बताओ क्यों? क्योंकि ये हाँ कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है।
वृक्ष रात में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं।
देखो इनमें छिद्र जो होते हैं, रंध्र हमने तुम्हें बताए, ये आकार इनका कैसा होता है, अब ये भी तुम्हें एक चित्र के माध्यम से हम दिखा देते हैं। देखो ये हमारे पास एक चित्र है, इसमें देखो हमने रंध्र दिखाए हैं, ये देखो छिद्र हैं छोटे-छोटे। इनमें क्या है देखो, वैसे ही जैसे हम ऑक्सीजन गैस ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर निकालते हैं। क्या किया? ऑक्सीजन गैस को ग्रहण किया और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल दिया।
गैस अंदर कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर
पौधे बिल्कुल उसी तरह देखो ऑक्सीजन गैस को ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं, क्योंकि पहले भी हमने तुम्हें बताया कि श्वसन क्रिया क्या होती है, ऑक्सीजन गैस को ग्रहण करना और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर निकालना।
और बाहर छोड़ना।
अच्छा, एक बात और हम तुम्हें बताते हैं। देखो तुम्हारे मन में एक प्रश्न जरूर उठता होगा कि हम लोग जब देखते हैं कि मछलियां हैं ना, मछलियां तो जल में रहती हैं, लेकिन मछलियां कैसे श्वसन करती हैं? तुम्हारे मन में ये जरूर प्रश्न उठता होगा कि भाई मछलियां तो जल में रहती हैं, मछलियों को कैसे ऑक्सीजन मिल जाती है? तो देखो हम तुम्हें बताते हैं, ऐसा होता है कि मछलियों को ऑक्सीजन जल में घुली हुई ऑक्सीजन होती है। ठीक, जल में किस अवस्था में ऑक्सीजन पाई जाती है?
घुल
घुली हुई अवस्था में ऑक्सीजन पाई जाती है। और मछलियों में कुछ विशेष प्रकार के अंग होते हैं। कैसे अंग होते हैं?
विशेष।
कुछ विशेष प्रकार के अंग होते हैं और इन अंगों के द्वारा ये ऑक्सीजन गैस को, जो घुली हुई ऑक्सीजन गैस है, उसको ग्रहण करती हैं। ठीक, और इन अंगों को पता है क्या कहते हैं? इन अंगों को देखो, एक चित्र के द्वारा हम दिखा रहे हैं, ये गलफड़े कहते हैं। इन अंगों को क्या कहते हैं?
गलफड़े
गलफड़े।
हाँ, और इन अंगों के द्वारा ये देखो ऑक्सीजन गैस को ग्रहण करती है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालती हैं।
बाहर निकलती हैं।
तो अब समझ में आ गया कि श्वसन क्रिया क्या होती है। बताओ आरती, श्वसन क्रिया क्या होती है? हम्म हम्म
भैया, जब हम सांस लेते हैं तो वायुमंडल से ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर भेज देते हैं।
हाँ हाँ, श्वसन क्रिया कहते हैं।
इसी को श्वसन क्रिया कहते हैं।
अच्छा, तुम बताओ कि पौधों में श्वसन किसके माध्यम से होता है?
पत्तियों के द्वारा।
हाँ, पत्तियों में और या तने में या फिर जड़ में रंध्र होते हैं। रंध्र हमने तुम्हें बताया, इन रंध्रों के माध्यम से श्वसन करते हैं। और मछलियों में श्वसन कैसे होता है?
गलफड़ों द्वारा।
हाँ, बिल्कुल ठीक।